मैं ममता जी को करबद्ध निविदन आपके इस कारेक्रम के माध्यम से करना चाहता हूँ पुलिटिक्स करने के हजारों मंच है प्लीज बांगलादेश से आयुए बंगाली हिंदू का अहित मत करिए आप खुद बंगाली हैं बांगलादेश से जो बंगाली हिंदू आये हैं इनको नागरिक्ता देने के लिए एक कानून है ममता जी को मैं खुली चुनोती देता हूँ इस कानून की धारा में से किसी की नागरिक्ता छिनने की एक धारा वो बता दे सारोजनी कुप से वो खौप पैदा कर रही है हिंदू और मुसल्मानों के बीच में विखवाद कराना चाहती है अपनी वॉट बेंक का कॉंसुल्डेशन करना चाहती है ममता जी इसको मत रोकिये करने जैसा काम है गुसपेट रोकिये नहीं रोक रही है किस तादात तक गुसपेट हुआ है और कब से हो रहा है देखे इसके अधिकरूत आंकडे जब तक राज़ कॉपरेट न करे ढूनना बहुत दिक्कत होती है क्योंकि कलेक्टर के हाथ में पूरा मसने रही है अगर वो दिन दूर नहीं है वो दिन दूर नहीं है कि वहाँ पर भी भारतिय जनता पार्टी की सरकार आएगी और हम इसको कडाई से रोकेंगे इसलिए तो आपको चानक्या चानक्या कहते हैं पॉलिटिक्स नहीं नहीं मैं मानता हूँ कि अगर इसी प्रकार की पॉलिटिक्स अब करेंगे इतने महतवपून राष्टिय सुरक्सा के मुद्दे के साथ एपीस्मेंट की पॉलिटिक्स करकर घुसपैट होने देंगे जो सरनार्थ ही आया है उनको नागरिक्ता देने का विरोध करेंगे तो जनता आपके साथ नहीं रहेगी ममता जी को सरनार्थ ही और घुसपैट ही दो सब्दक के बीच का अंतर ही मालूम नहीं है मालूम नहीं है या जान के नहीं कर रही अब मैं तो जो बोलती है वो सच मानता हूँ इसलिए कह रहा हूँ मालूम नहीं